Morning all of you my name is Shivam Pandey. चलिए आज अपने बारे में बताइए, आप कौन हैं?
My name Kshitij Pandey नमस्ते आप लोगों को। क्षितिज पांडे हैं।
आप इनको मेरा दोस्त बोलिए, भाई बोलिए, ये सब कुछ है।
कुछ भी बोलिए।
ये मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये हमारे साथ हमेशा रहते हैं।
आप भी बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए बिल्कुल।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। इस वीडियो में बात करेंगे कि आईपीएल में इस बार क्या हुआ, क्यों मुंबई इंडियंस की टीम सबसे अलग होती है और क्यों हर बार ये आते हैं और तो इनको जीतने का दावेदार मानते हैं, क्यों करते हैं।
सबको तहस नहस कर देते हैं हर बार। क्यों करते
तो चलिए शुरुआत करते हैं मुंबई इंडियंस के बारे में। मुंबई इंडियंस हमेशा ही स्लो स्टार्टर रही है आईपीएल में। आप स्टार्टिंग के में
पहले लगेगा कि क्वालिफाई नहीं करेंगे पहले सब अंडर रेट करेंगे कि भाई नहीं हो सकता है अभी इस बार सीज़न में हल्की दिख रही है अचानक से उठते हैं और टॉप कर जाते हैं टेबल।
तो उनका कारण ये है ना कि मुंबई इंडियंस जो है वो प्लेयरों में इन्वेस्ट करती है। कहाँ पंजाब को देखेंगे, बैंगलोर को देखेंगे और कौन सी टीम है दिल्ली। ये तीन टीमें हैं जो आईपीएल में सक्सेसफुल नहीं हुई हैं, मीन्स इनके पास ट्रॉफी नहीं है। बाकी पांच टीमों ने ट्रॉफी जीत लिया है। तो इन्होंने इन तीनों ने ट्रॉफी क्यों नहीं जीता, उसका कारण ये है क्योंकि ये हर सीजन अपने कोच बदलते हैं, प्लेयर बदलते हैं, सपोर्ट स्टाफ बदलते हैं, डॉगी बदलते हैं, बिल्ली बदलते हैं, जो भी है सब बदल देते हैं।
सब कुछ बदलते हैं। ड्रेस भी बदलते हैं थोड़ा बहुत।
तो इनका ड्रेस वगैरह सब कुछ।
और देखिए पर एक चीज़ बदलने से बहुत ही एक टीम को बहुत ही फ़ायदा हुआ। आप दिल्ली कैपिटल को देखिए दिल्ली डेयरडेविल्स की तो कैसी थी? कैपिटल्स भी तो दो साल से पहुँच रहे हैं प्लेऑफ।
दिल्ली डेयरडेविल्स थी तब भी अच्छी थी, वो भी तब भी फाइनल पहुंची हुई है
अच्छी थी पर देखिए एक बार ही पहुँची है हर बार पहुँची है कितनी बार पहुँची है?
दो बार।
दो बार पहुँची है।
एक बार तो उन्होंने पूरा टेबल टॉप कर दिया था, फिर भी वो फाइनल में जाके हार गए थे। तो
भाई उनके पास भी बड़े बड़े प्लेयर रहे हैं। गंभीर सहवाग जैसे प्लेयर रह के भी अगर नहीं जिता पाए तो कौन जिताएगा भाई उनकी टीम?
वही बात है ना, मेरा मानना है कि आईपीएल एक इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, एफडी है आपकी, आपको टाइम।
आपको टाइम देना पड़ता है आपको प्लेयर को।
अब देखिए मुंबई, अब मैं मैं आपको मुंबई की बात कर रहे हैं तो मुंबई से की बात मैं पूरी बात करता हूँ।
पहले मुंबई से शुरू करेंगे हम सब टीम की बात करेंगे।
देखिए मुंबई ने ईशान किशन को मौका दिया तीन चार साल तक, सूर्य कुमार यादव उनको मौका दिया, ठीक है।
स्काई को दिया सूर्य कुमार यादव। बिल्कुल।
आप सौरभ तिवारी को देख रहे हैं अचानक से, हार्दिक पांड्या वगैरह तो अच्छा करते ही हैं, लेकिन ये
आप हार्दिक पांड्या को देख लीजिए आप। अच्छा करते हैं पर वो भी तो यंग ही है अभी यंग सही है अभी।
यंग ही हैं वो अलग बात है, वो तो स्टार्टिंग से जब से आए हैं तब से सही खेलते हैं, बट इन लोगों को मौका दिया जो इन प्लेयरों को।
लगातार।
और सौरभ तिवारी को कोई जानता भी नहीं था, मैं तो भूल गया था कौन है सौरभ तिवारी, अचानक से याद आ गया।
सौरभ तिवारी तो से खेले हुए हैं आरसीबी से भी खेले हैं सौरभ तिवारी।
लेकिन अचानक से आईपीएल के लिए तो अब भाई वो नए थे, आईपीएल के लिए तो अब बड़ी बात हो गई।
नए थे बिल्कुल। करीबन करीबन तीन चार साल बाद उठ गए अचानक से।
हम्म क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि मुंबई इन्वेस्ट करती है, मुंबई की बेंच स्ट्रेंथ बहुत ही मजबूत है, हटाया नहीं
देखिए उन्होंने प्लेयर को हटाया नहीं है। कई प्लेयर अभी आपको एक एक प्लेयर दिखा होगा जो ऐसे चोटी बाँध के केवल फील्डिंग करने आता है वो। अब वो अभी उसको जगह नहीं बन रही है उसको एक दो साल बाद हो सकता है बाद बन जाए।
वही प्लेयर फिर उनको आपको दिखेगा मुंबई को मैच जिताते हुए। तो मुंबई की सबसे बड़ी खासियत है कि वो अपनी बेंच स्ट्रेंथ तैयार करते हैं, प्लेयरों को भरोसा करते हैं, सपोर्ट स्टाफ नहीं बदलते हैं और एक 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 जैसे टीम होनी चाहिए ना उसी हिसाब से चलते हैं वो। सबसे बड़ी बात है मुंबई इंडियंस एक ऐसी टीम है जिसके पांच विकेट गिर जाते हैं उसके बाद भी वो दो सौ रन बना सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आईपीएल में कोई ऐसी टीम है?
ये तो ये देखिए ये मैच तो मैंने आप पिछला मैच देख लीजिए जो मुंबई का हुआ है।
हम्म।
पाँच विकेट गिरने के बाद दिल्ली लगभग वो दिल्ली ने मैच फंसा लिया था।
हम्म। आपने क्या सोचा होगा कि कितने कितने स्कोर बनेगा उस मैच में?
देखिए आप देखिए 100 115 या उस पे ही उनके पाँच विकेट गिर गए थे।
तो आपने आपने उस टाइम क्या सोचा था कितने रन बनेंगे?
115 120 ही थे और ओवर बचे मुझे लगा भाई कि ज़्यादा ज़्यादा कितने बना लेंगे? 140 150 160 भैया ये उम्मीद नहीं करी थी 206 बना देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
200 रन बना देंगे सॉरी 206 नहीं 200
और सोचिए कोई टीम छह ओवर में 94 95 रन बना देती है तो वो टीम कितनी स्ट्रांग है।
छह ओवर बना दिया था ठीक है 94 वो तो ठीक बात है।
हाँ।
और उसके बाद लगातार विकेट गिरे हैं उनके। विकेट पर देखिए पोलार्ड ने कुछ नहीं किया उस मैच में।
हम्म।
बड़े बड़े प्लेयर कुछ नहीं कर रहे उस टीम में। रोहित शर्मा कुछ नहीं किया पहली बॉल पे गए रोहित शर्मा।
हम्म।
पोलार्ड ने कुछ नहीं किया ठीक है।
हम्म।
और डिकॉक चालीस रन बना के गए।
बिल्कुल।
सूर्य कुमार यादव ने अच्छा खेला फिफ्टी बना के गए।
हम्म।
उसके बाद भैया ये मतलब इस टीम में कितने मैच विनर है भाई?
हर हर मैच विनर है।
हार्दिक पांड्या आया कृणाल पांड्या आए उन्होंने भी एक छक्का लगाया ठीक है।
हम्म।
कृणाल पंड्या चले गए उनकी कोशिश थी कि भाई बॉल वेस्ट ना करें। प्लेयर हैं और भी आगे मेरा भाई भी अभी वो मारेगा और मेरे से अच्छा खेलेगा वो। हार्दिक पांड्या आते हैं भाई सीधे तेरह बॉल पे पैंतीस रन सैंतीस रन। तो उस टीम में इतने मैच विनर है ना आप बैटिंग में देख लीजिए आप किससे बचोगे? कभी किसी का दिन नहीं होगा तो किसी का दिन चल जाएगा। अभी पोलार्ड नहीं चले तो हो सकता है पोलार्ड आपको फाइनल में चलते हुए दिख जाए।
सही बात।
बड़े प्लेयर हैं। रोहित शर्मा को आप खुला पहली बॉल पे आउट हुए थे आप वो भी सकते फिफ्टी लगा दें बड़े मैच में।
हम्म।
तो इस टीम में बहुत मैच विनर हैं बॉलर भी इनके पास अच्छे हैं ये टीम शुरू से स्ट्रांग रही है। ये प्लेयरों पे इन्वेस्ट करती है या ये नहीं है कि बाकी टीमें जैसी नहीं है कि फेंक देती है। एक सीज़न में बेकार किया प्लेयर को फेंक दिया उठा के। अब आरसीबी की बात कर लें आरसीबी को देखिए आप हर साल नया कोच बदलते हैं हर साल पूरी टीम बदलते हैं केवल दो प्लेयर रह जाते हैं वही डिविलियर आप तो युजन चहल को भी रोकते हैं चहल कोहली एक सैनी हो गए हैं आप दो तीन सीज़न से सिराज हो गए हैं उमेश यादव बहुत इन्वेस्ट किया है पर इस बार एक दो मैच एक भी मैच नहीं खेले हैं उमेश यादव इस बार।
क्यों नहीं खेले इसका कारण बताएँगे आप?
वो बैठे रह गए पिछले सीज़न का उनको देख के खिलाया नहीं इस सीज़न। उनकी बॉलिंग जिस हिसाब से धोनी ने उनको पीटा छब्बीस रन एक ओवर में उसके बाद उनके भरोसा उठ गया कि ये कुछ करेगा।
मुझे देखिए मैं क्या क्या बोलता हूँ कि मेरा मानना है हाँ टेस्ट सीरीज़ में है वो उमेश यादव हाँ उमेश यादव का सिलेक्शन क्योंकि वो टेस्ट में अच्छी बॉलिंग करते हैं।
शायद वो टेस्ट सीरीज़ में ही नहीं है। है उमेश यादव हाँ टेस्ट सीरीज़
मैं मैं ये बोल रहा हूँ कि उमेश यादव को आरसीबी को खिलाना चाहिए बट देखिए जैसे दीपक चहर को चेन्नई कैसे यूज़ करती है केवल पावर प्ले में बॉलिंग करवाती है और उमेश यादव के पास गति है या तो आपके पास स्विंग हो या गति हो तभी आप सरवाइव कर सकते हैं टी ट्वेंटी गेम में।
बिल्कुल।
तो मुझे मानना है कि उमेश यादव के चार ओवर इनको दस ओवर के अंदर ख़त्म कर देने चाहिए और वो बड़ा इफेक्टिव हो जाएगा क्योंकि आप देखते हैं ना सैनी सैनी ऐसे बॉलर हैं उनको दिमाग ही नहीं है।
वही कर रहे थे वो पिछले सीज़न वही कर रहे थे। उसके बाद भी उन एक दो बारी फेंकवाते थे उनसे टेस्ट में। उनको पता ही नहीं है बॉल कहाँ फेंकनी है। इतने इतने सीनियर हो गए हैं उनको ये नहीं पता। वो टेस्ट में वही अच्छी बॉल करते हैं। छः छः विकेट लिए हैं उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ जो खेली है।
देखिए मेरा मानना है ना उनको कॉन्फिडेंस कप्तान को देना चाहिए ना भाई मैं क्या बोल रहा हूँ ईशान किशन सूर्य कुमार यादव को कॉन्फिडेंस मैं बत अरे भाई ठीक है उनका उनका खराब उनका सीज़न खराब चला गया तो मेरा मानना है कि विराट को बोलना चाहिए देखो भाई तुम हमारे मेन प्लेयर हो तुम इंडिया खेलते हो no doubt you are great bowler test में अच्छी बॉलिंग करते हैं आप आपके पास स्पीड है, आपको रिवर्स स्विंग आती है, आपको सब कुछ आता है।
तो आपको कॉन्फिडेंस कितने साल दें? आपको कितने साल से खेल रहे हैं आरसीबी से? तीन चार साल से खेल रहे हैं दो हज़ार सोलह से खेल रहे हैं वो। हम्म। मतलब इतनी बढ़िया बॉडी इतनी बढ़िया स्पीड उसके बाद भी वो बंदा मतलब
और टेस्ट मैच में आप अभी ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया का तहस नहस कर देंगे वो।
विकेट लेंगे, करेंगे विकेट।
तो उमेश यादव में कमी नहीं है, बस पता क्या टी ट्वेंटी में ना वो ज़्यादा टेंस मतलब टेंस्ड हो जाते हैं। उनको बस उनको इनकी उमेश यादव बॉलर गंदे नहीं है, उनको बस ये प्रॉब्लम हो जाती है कि उनको बॉल फेंकनी क्या है, ये दिमाग उनका स्टिक नहीं करता, लेंथ उनको नहीं मिलती।
समझ नहीं आता, एक दो चौके पड़ जाते, पता नहीं चलता कहाँ डालें। कहाँ डालें, ये दिमाग काम नहीं करता।
अगर कोचेस ध्यान दे उमेश यादव का लेंथ उनको दिलवाएँ और बोलें कि देखिए आप हमको कुछ मत कीजिए, तेज गति से बिल्कुल तेज चार ओवर दीजिए, हम आपको पावर प्ले में करवाएँगे दो ओवर दो ओवर दस के अंदर, मतलब चार ओवर आपका हम वहीं खत्म करेंगे और या तो हम आपको दो ओवर पावर प्ले में करवाएँगे, दो ओवर मिड में करवाएँगे, बारह से चौदह ओवर के बीच में, और आप हमें तेज बॉलिंग कीजिए, रिवर्स स्विंग करवाइए, थोड़ा सा बाउंसर मारिए, अपनी स्पीड का यूज कीजिए और हमें मैच दीजिए, तो उमेश यादव ही इफेक्टिव हो जाएंगे। अब दीपक चहर अच्छे बॉलर हैं, फिर भी उनको डेथ में बॉलिंग नहीं होती, बल्कि सीएसके कितने मैच हारी है इस बार डेथ में, लेकिन दीपक चहर को नहीं मिला, क्यों?
बिल्कुल।
क्योंकि भरोसा नहीं है,
क्योंकि वही दीपक चहर बाद में पिट जाएँगे, जो चार ओवर में लहराते हैं बॉल को, विकेट लेते हैं।
बाद में पिट जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके पास स्पीड नहीं है।
हम्म।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनकी ये हो जाएगी, क्योंकि लास्ट में ज़्यादातर देखते हैं हम ड्यू आता है, जब ड्यू प्ले करता है तो वहां तो आपके पास, हाँ, आप आ, आप आप आपके पास पेस नहीं होगी तो आप अगर यॉर्कर भी डालेंगे ना वो भी फुल टॉस बनेगा, टक मारेंगे बैट्समैन आपको।
तो बॉलर खत्म, बॉलर का कोई काम नहीं है वहाँ फिर। वहाँ फिर ऐसे
तो इसीलिए स्मार्टली आप देखिए, क्या मैं बोलता हूँ, आरसीबी की टीम बहुत भी अच्छी रही है, लेकिन कभी भी वो जीते नहीं है। उसका कारण यही होता है कि मेन कि आरसीबी ना प्लेयरों को यूज नहीं कर पाती। वही डिविलियर, वही विराट कोहली पे हर मैच का प्रेशर होता है।
आप देखिए को आप देखिए कोल हाँ हाँ देवदत्त बर्गर एक बहुत ही देखिए अब उस प्लेयर पे इन्वेस्ट भी करेंगे लोग, इनको एक अच्छा ओपनर मिल गया सॉलिड।
इस बार देवदत्त पडिक्कल ने अच्छा खेला, एक बड़े हम्म हम्म
देखिए आप ऑस्ट्रेलियन ओपनर लाए थे ये एरन फिंच, जिनसे बहुत उम्मीद थी कि कुछ करेंगे।
हम्म हम्म
ग्यारह मैचों में उन्होंने के, उनकी केवल एक फिफ्टी है, क्या बोलेंगे आप बताइए।
हम्म एरन फिंच तो भैया,
आपने देखिए उस मैच में जो मेन मैच था उनका एलिमिनेटर, किस तरीके से आप मतलब आप पच्चीस रन बना के आप इस तरीके से शॉट मार के जाओगे, कोई ज़िम्मेदारी है?
एर,
अभी पाँच ओवर से ज़्यादा पड़े थे।
एरन फिंच ने तो भैया डिसअपॉइंट,
वही उन्होंने डिविलियर का अगर साथ दिया होता तो अगर हो सकता था कि आरसीबी ये मैच जीत जाती। अगर डेढ़ सौ रन भी होते ना तो वो मैच में आरसीबी जीतती हुई दिखती रही थी हमें।
एरन फिंच ने तो भैया डिसअपॉइंट किया टोटल। एरन फिंच को इस तरीके से नहीं खेलना चाहिए था, टोटल डिसअपॉइंट किया एरन फिंच ने।
बहुत। और देखिए मुझे तो ना वो फंसते हुए ये स्पिनर के खिलाफ दिख रहे हैं।
हम्म
आपकी बार सीरीज़ में अपने स्पिनर जाएँगे, देखिए उनकी हालत क्या होगी, पता चलेगा उनको।
लेकिन फिर भी वो ऑस्ट्रेलिया के लिए डिफरेंट खेलते हैं, आईपीएल के लिए वो ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं।
ओपनिंग ही तो करते हैं, ओपनिंग ही तो कराई थी उनसे दस मैच में, बारह मैच में क्या किया उन्होंने।
हाँ, नहीं कर पाए वो अलग बात है, लेकिन ये गलती हो गई, टेक्निकल गलती हो गई कि उनको तीन नंबर भेजा जो मैं जिसके अगेंस्ट था, वो उनको ओपनिंग देना चाहिए था, क्योंकि अगर वो ओपनिंग देते, हाँ
हाँ। वो मैच, हाँ देखिए मेन मैच में देखिए, हाँ देखिए मैं उस मैच में क्या करना चाहिए था, देखिए देखिए विराट ने अपना पूरा ज़िम्मेदारी तो ली, ओपनिंग आए, ठीक है, आप पडिक्कल को तीन पे भेजना चाहिए था।
हम्म हम्म हाँ यही चीज, हाँ क्योंकि हाँ दो फील्डर ही होते हैं, उठा के मारते हैं वो।
एरन फिंच को आप ओपनिंग कराते, नई बॉल मिलती है वो कुछ प्रहार करते, रन बनाते, देखिए उस चक्कर में हाँ।
और सबसे बड़ी बात है आपका जो छह ओवर में बत्तीस रन था वो कभी नहीं होता।
बिल्कुल।
एरन फिंच ने जब भी ओपनिंग करी है, ठीक है, उन्होंने ज्यादा रन नहीं बनाए, तो कभी भी अनफॉर्चुनेट था वो मैं मानता हूँ, बट एरन फिंच ने आपने खुद देखा होगा उन्होंने रन नहीं बनाए, फिर भी जब तक वो जिन जिन जिस मैच में उन्होंने ओपनिंग करी है उसमें आरसीबी के छह ओवर में तीस रन कभी नहीं रहे पचास पचास तो रहते ही थे।
और देखिए कोहली का कोहली का जो आउट था अनफॉर्चुनेट था। बिल्कुल। छह ओवर में पचास। चलाते थे गेम को वे एक सिंगल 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 कम से कम हर मैच में पच्चीस रन छब्बीस रन बनते थे
हाँ। हम्म हम्म। लेकिन अब आपने उनका हाथ बाँध दिया। तीन नंबर तीन नंबर आने का मतलब क्या होता है? आप स्पिनर के लिए अच्छा खेलें और वही उनकी प्रॉब्लम है। अगर वो ओपनिंग करने आते हैं, मैं नहीं गारंटी दे रहा हूँ कि वो चलते, बट अगर वो सेट हो जाते तो वो बाद में स्पिनर को भी लूटते। वो ऐसे प्लेयर हैं, फिर उनको फर्क नहीं पड़ता, स्पिनर आए ये आए, कॉन्फिडेंस उनका आ जाता है एक बार। वही वो अच्छी बैटिंग कर रहे थे, अचानक एक छक्का मारा, वो उनकी भी गलती नहीं थी क्योंकि रन आए ही नहीं थे। दस ओवर में पचास रन भी नहीं थे आरसीबी के, फोर्टी फाइव रन थे, तो उनके प्रेशर उनके ऊपर प्रेशर बन रहा था ना, वो भी पच्चीस बॉल के।
पर देखिए आप डिविलियर को भी तो देखिए कितना प्रेशर था उस बंदे पे भी।
मेरी बात, अरे मेरी बात मानिए, पच्चीस
अगर उनका साथ दिया होता उसी चक्कर में डिविलियर आउट हो गया। आपको देखिए वो छक्के मारने के चक्कर में वो जो नटराजन को आउट हुए हैं कितनी अच्छी बॉल पड़ गई उनको।
मेरी
उनको साथ देना चाहिए था डिविलियर को। सिंगल सिंगल खेलते उनके साथ।
मेरा मेरा मानना है कि एरन फिंच ने जो किया वहां पे ठीक था, उनकी गलती हो गई कि एक बाउंड्री के बाद उन्हें दूसरी बाउंड्री के लिए नहीं जाना था, बट सबसे बड़ी
बाद में मार देते आप बिल्कुल। छक्का मारा था आपने उस ओवर में। और लूटने चले गए। स्पिनर देखते लूटने क्या जा रहे हो आप?
सबसे बड़ी बात ये हो जाती है, मेरा मानना है सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप जो है प्रेशर बन रहा था भाई, दस ओवर में फोर्टी फाइव रन ना बहुत ही कम हो जाते हैं और वो चीज़ें ना बहुत ही टीम के लिए मैटर करती हैं। और एरन फिंच कभी स्लो नहीं खेलते, पच्चीस बॉल ऑलरेडी वो खेल चुके थे। अब ये होता उनके ऊपर जिम्मेदारी थी, अब उन्होंने हाँ वहाँ मुझे था कि हाँ उनको साथ देना चाहिए था, उनसे गलती हो गई कि एक सिक्स आ गया था, दोबारा नहीं ट्राई करना चाहिए था, क्योंकि नदीम बड़ी स्लो बॉल फेंक रहे थे, उनसे दूर फेंक रहे थे, ऑफ स्टम्प के बाहर फेंक रहे थे, गुगली फेंक रहे थे, फ्लिपर फेंक रहे थे, तो वो फंस गए उसमें।
बिल्कुल।
बट देखिए आरसीबी को ना अपनी काया पलट करनी है। आरसीबी के पास जो सबसे बड़ी कमी है, उनके उनको एक दो बढ़िया बैट्समैन चाहिए।
दो बढ़िया बैट्समैन और दो बढ़िया बॉलर जो उनको, जिनको भाई दे दो ओवर ना, ले भाई मैच बचा ले।
एक हाँ।
जैसे हर टीम के पास है, बुमराह है, जैसे मुंबई के पास
मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ मैं मैं वही बोल रहा हूँ, उनको चार प्लेयर चाहिए, दो बढ़िया बैट्समैन चाहिए, एक सॉलिड बैट्समैन चाहिए जो देव, अब देखो एक तो मिल गया देवदत्त पडिक्कल, वो अच्छा है, उसको चेंज मत कीजिए, उसको ओपनिंग करवाइए और एक उसके साथ किसी और को जोड़िए, एसोसिएट कीजिए ऐसे प्लेयर को जो रन बनाए।
जो सॉलिड बैट्समैन पडिक्कल मिल गया ओपनर आपको।
अब देखिए जेसन रॉय को दिल्ली ने बाहर किया हुआ है, मेरा मानना है अगर आरसीबी को विदेशी प्लेयर खिलाना है तो आप जेसन रॉय को, क्योंकि जेसन रॉय एक ऐसे प्लेयर हैं वो,
अच्छा विदेशी की बात करेंगे आप, जोशुआ फिलिपे भी तो आए थे, क्या किया उन्होंने?
मैं जिस अरे भाई जोशुआ फिलिपे की फिर वही प्रॉब्लम एरन फिंच वाली है, स्पिन नहीं खेल पाएंगे ना वो।
बिग बैश में इतना रन बना के आए हैं।
अब अब ओपनिंग हाँ वो अलग ठीक है, फिलिपे का नहीं कह रहा, लेकिन आप जेसन रॉय को नहीं भूल सकते, वो एक ऐसे बॉलर बैट्समैन है जो स्पिनर को रन मारते हैं, उनकी वीकनेस नहीं है स्पिनर, और अब विदेशी प्लेयर हैं तो उनको पेस से कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, तो उनकी वीकनेस कम है, वीकनेस हर प्लेयर में होती है तभी आउट होता है, अदरवाइज आउट ही नहीं होगा।
ओपनिंग कराई उनसे भी, जोशुआ फिलिपे कुछ नहीं कर पाए। हाँ जैसन रॉय तो अच्छे। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
बट जेसन रॉय ऐसे प्लेयर हैं जो स्पिनर को आउट नहीं होते। तो अगर आरसीबी उन्हें खरीदती है, मेरा तो मानना है जेसन रॉय को टीम में शामिल कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
दिल्ली छोड़ेगी, उन छोड़ दिया उन्होंने, अगले आईपीएल में फिर आएँगे, बड़ी बोली दिल्ली ने रिलीज़ कर दिया उनको।
रिलीज़ कर दिया दिल्ली ने।
क्यों? पृथ्वी शॉ हैं जी हमारे, आज पृथ्वी शॉ <laughs> उनको डुबा रहे हैं।
नन्हे शौक कुछ नहीं कर पाएँगे देखिए।
सबसे बड़ी बात है उनके पास कौन से विदेशी प्लेयर खेल रहे हैं जरा बताना।
नहीं वो नन
नॉर्जिया खेल रहा है और रबाडा खेल रहा है, एक घटिया 120 का गति का बॉलर, पता नहीं का एडम कहाँ से, हाँ सैम्स ले आए भाई।
Adam Adam Sam Sam Sam.
हाँ ये तीन ये तीन बॉल खेल रहे हैं, चलो दो तो ठीक है, ये तीसरा अभी एक प्लेयर कम है ना विदेशी, हाँ एक स्टोइनिस है, लेकिन स्टोइनिस ने अच्छा किया है वो ठीक है।
क्यों स्टोइनिस नहीं खेल रहा? स्टोइनिस ने तो अच्छा किया है आपके लिए। उस मैच में भी साठ बनाए देखिए जो हारी है दिल्ली मुंबई के खिलाफ।
हाँ स्टोइनिस ने अच्छा किया है, स्टोइनिस अच्छा था वो मैं नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि आप चेंज कर सकते हैं ना, आपके पास मौका है, आप चेंज कीजिए अपनी टीम को दोबारा।
अकेला बंदा खेलता रह गया। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके लिए ये चाहिए कि इनको, मैं आरसीबी को बोल रहा हूँ कि ये खरीदें जेसन रॉय को। मैं आप बोल रहे हैं प्लेयर नहीं होते, अब मैं बता रहा हूँ स्पिनर, हाँ और इनको पे, अब मैं बताता हूँ इनको इनको अब मैं बताता हूँ ये पेसर किसको खरीद सकते हैं प्लेयर।
हाँ। ओपन ओपन है बहुत है ओपन है। ओपन लीग है पिछले अगले साल से। ओपन है ऑप्शन। हम्म।
आपने अभी देखा होगा कि ऑस्ट्रेलिया में एक नया बॉलर आया है, क्या नाम है उसका, जो ऑस्ट्रेलिया में एक नया बॉलर आया है अभी, जो अभी आपको सीरीज में भी दिखा था, इंडिया में भी खेल के गया था, जिसने बड़ा तंग किया है। कौन सा बॉलर था जो नया एक बॉलर आया है, लंबा सा है, बड़ा स्टार्क टाइप का ही है वो, क्या नाम है उसका, अभी आपने भी देखा होगा इंडिया में बड़ा तंग करके गया है बैट्समैनों को, विराट कोहली को कितनी बार आउट करा उसने। आप, मैं, मेरे को अभी दिमाग पे नाम नहीं आ रहा, आप उस बॉलर को ले सकते हैं,
हम्म बिल्कुल नाम याद नहीं आ रहा। हाँ एक बॉलर तो था जिन्होंने परेशान किया था।
परेशान किया था ना, याद आ रहा है, वो बॉलर आप खरीदिए।
हाँ हाँ।
ये दो बैट्समैन मैंने
देखिए इन्होंने केन रिचर्डसन को भी तो लिया था।
तो केन गिरचंद खेल नहीं पाया ना, वो मेन बात वही, लेकिन मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको दो प्लेयर है ना जो आपको खेल सकते हैं, एक बढ़िया बैट्समैन बता दिया, एक बॉलर बता दिया, अब दो और ढूँढने हैं, वो आप ढूंढ लीजिए।
खेल ही नहीं पाए। अच्छा अब देखिए इनके पास एक सीनियर वो भी तो थे डेल स्टेन। क्या किया डेल स्टेन ने?
अरे तो
आज इस बार उनको इंजरी नहीं थी। तो जितने मैच खेले हैं बुरी तरीके से पिटाई हो रही है डेल स्टेन की।
डेल स्टेन तो खत्म हो गए हैं, तो डेल स्टेन की बात ही नहीं है, डेल स्टेन तो खत्म हुआ, और डेल स्टेन अब नहीं है, जब थे तब थे, डेल स्टेन कभी दुनिया वही बात है, टाइम खत्म हो गया, हर प्लेयर का होता है उनका भी हो गया है, तो डेल स्टेन तो खत्म हो चुके हैं।
तो अब मतलब उनको रिलीज़ कर दीजिए अब डेल स्टेन। अब ख़त्म हो गए हैं। अब बॉलिंग नहीं हो रही मतलब बच्चे बच्चे मार रहे हैं उनको अब ख़त्म हो गई है उनकी।
अब बात करेंगे सीएसके की। सीएसके की टीम में बड़े चेंजेस थे, बैटिंग थी नहीं, वही शेन वॉटसन।
समझ में आ नहीं।